अपनी पार्टी भागपा माले का बानवा अस्थापना दिवस मना रहे हैं और यह अस्थापना दिवस का मूल संकल्प है कि पिडितों की सेवा करो हम जनता की सेवा के लिए पिडितों की सेवा का संकल्प के साथ यह अस्थापना दिवस मना रहे हैं और आज अस्थापना दिवस के मौके पे जिस तरह से करोणा का संकर्मन वो काफी विक्राल होता जा रहा है तो इस तरह से पिडितों की सेवा के लिए आज हम भागपा माले राइजिकारजाले में एक हेल्फ डेस्क की सुरुवात कर रहे हैं जिसमें हमारे एक्टिविस्ट रहेंगे कुछ चिकत्सक रहेंगे कुछ समाज सेवियों को इसमें जोड़ करके और कई से जादा से जादा पिडितों की सेवा किया जाए इस बात का हम लोग जहना इस बात क जार्खन तब्दिल होता जा रहा है इससे बचाने के लिए पुरे इस हल्प डेस को पुरे राइज में हम लोग और भी इसका विस्तार करेंगे और पिडितों की सेवा का और भी संकल्प को हम लोग आगे बढ़ाएंगे पार्टी अस्थापना के 52 वर्षगाठ के मौके पर आज हमारी पार्टी पूरे देश में ही अस्थापना दिवस मना रही है और पूरे देश में जो अभी कुरोना के कारण से जो विपदा पैदा हुई है ये विपदा बस्तुतह कोई प्राकिर्तिक नहीं है बलकि सत्ता धारियों के द्वारा भाजपा शासित जो केंदर की सरकार है उनके कूप प्रवंधन के कारण से इस तरह की विपदा भारत की जनता के सामने पैदा हुई है इस विपदा से मुकावला करने के लिए हमारी पार्टी कार्च करता पूरे देश में इस कोरोना संकर्मन के दौर में भी जनता को कैसे मदद पहुचाई जाए जनता की कैसे सेवा की जाए इसको ले करके हर जगा आज संकल्प ले रहे हैं संगठित हो रहे हैं और शाथी साथ इस बात के लिए भी जनता को सचेत कर रहे हैं कि ये जो सरकार जिसको जनता के लिए कोई चिंता नहीं है वो सिर्फ अपने जो अमीर मित्र हैं अमीर जादे है उनके लिए नीतियां बना रही है जो सार्दनिक स्वास्त सेवा को इन्होंने जो ध्वस्त कर दिया है जो ऑक्सीजन और विंटिलेटर के आभाओं में लोग जो मरने के लिए बिवश है इसके खिलाफ जनता को सचेत करना और शंगठित करना भी इस संकल्प का हमारा आज का लक्ष है और आने वाले समय में ये सरकार के कुपरवंधन के कारण से लोगों की जो मरने को विवश हो रहे हैं लोग जो संक्रमित होने को विवश हो रहे हैं इसके खिलाफ देश की जनता और भी बड़ी संख्या में संहर्ष्व में उत्रेगी उस संहर्ष का नित्रित भागपा माले करेगी ये आज का हमारा शंकल्प है